नमस्कार, आप देख रहे हैं LiveCities और मैं हूं आपके साथ साहेब अली। बिहार के लिए अब तक की सबसे बड़ी खबर यह है कि दिल्ली Saket Court ने मुजफ्फरपुर महापाप मामले में अपना फैसला सुना दिया है। दिल्ली Saket Court ने ब्रजेश ठाकुर, जो कि इस केस में मुख्य आरोपी था, उसको दोषी करार दे दिया है। आपको बता दें कि 20 में से 19 आरोपियों को दोषी करार दिल्ली के saket court ने दिया है। फिलहाल सजा का ऐलान नहीं हो सका है, लेकिन ये बहुत बड़ी खबर है बिहार के बहुचर्चित मुजफ्फरपुर महापाप मामले में, मुजफ्फरपुर शेल्टर होम कांड मामले में दिल्ली की saket court ने अपना फैसला सुना दिया है। 20 आरोपियों में से 19 को दोषी करार दिया गया है, जिसमें कि ब्रजेश ठाकुर भी शामिल है। आपको बता दें कि दिल्ली की saket court ने अपना यह फैसला सुनाया है, दोषी करार दे दिया गया है। 20 में से 19 आरोपियों को दोषी करार दे दिया गया है। कानून के जानकारों की माने तो कोर्ट ने जांच एजेंसी अपनी चार्जशीट में लगाए गए आरोपों को साबित करने में सफल रही है, तो मुख्य आरोपी ब्रजेश ठाकुर को दोषी करार दे दिया गया है। अगर सजा का ऐलान होता है तो जिसमें दोषियों को न्यूनतम सजा 10 साल और अधिकतम उम्र कैद की सजा मिल सकती है। वहीं फैसले के बाद बिहार में विपक्षी दल राजद और कांग्रेस, यानी कि जो विपक्ष है वो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की सरकार पर काफी हमलावर दिखने वाला है, क्योंकि ब्रजेश ठाकुर को दोषी करार दे दिया गया है। इससे पहले भी सुप्रीम कोर्ट ने फटकार लगाई थी नीतीश सरकार को। आपको बता दें कि शेल्टर होम केस में मुख्य आरोपी समेत सभी जेल में बंद हैं, जिन्होंने तो आज सोमवार के दिन सभी आरोपियों को जो जेल में बंद थे उनको दिल्ली के saket court में पेश किया गया और कोर्ट ने अपना फैसला सुनाया है। पॉस्को एक्ट के तहत यह फैसला सुनाया गया है और जो पूरा मामला है वो कुछ इस प्रकार है कि सीबीआई के चार्जशीट के मुताबिक मुजफ्फरपुर शेल्टर होम में मासूम बच्चियों के साथ कर्मचारी भी गलत काम कर रहे थे। इतना ही नहीं, वहीं यह भी आरोप है कि बिहार सरकार के कई बड़े चेहरे, बड़े नाम भी इसमें शामिल थे जो बच्चियों के साथ गलत काम में संलिप्त थे। कुल 34 बच्चों के साथ हैवानियत का मामला सामने आया था। मामला सामने आने पर मेडिकल टेस्ट में तकरीबन 34 बच्चियों को यौन शोषण की पुष्टि हुई थी। सुनवाई के दौरान पीड़ितों ने यह भी खुलासा किया कि उन्हें नशीली दवाएं भी दिए जाता था और मारपीट भी की जाती थी, फिर उनके साथ जबरन यौन संबंध बनाए जाते थे। तो बिहार के इस बहुचर्चित मामले में आखिरकार saket court ने, दिल्ली की saket court ने अपना फैसला सुना दिया है और फैसले में 20 में से 19 आरोपियों को कोर्ट ने दोषी करार दे दिया। देखने वाली बात होगी कोर्ट अपने इस फैसले के बाद क्या सजा सुनाता है, क्या सजा का ऐलान होता है और कब सजा का ऐलान होता है, ये आगे की बात है। फिलहाल अभी तक की सबसे बड़ी खबर यह है कि बिहार के बहुचर्चित मुजफ्फरपुर बालिका गृह कांड मामले में फैसला आ चुका है। दिल्ली की saket court ने तमाम दलीलों को सुनने के बाद अपना फैसला सुना दिया है। पिछले तीन बार सुनवाई में सुनवाई हुई थी, लेकिन फैसला टल चुका था। आज चौथी बार सुनवाई हुई और फैसला सुनाया है दिल्ली के saket court ने। 20 में से 19 आरोपियों को दोषी करार दिया गया है, जिसमें ब्रजेश ठाकुर भी शामिल है। आप Live Cities साथ बने रहिए, हम आपको बिहार समेत देश दुनिया की तमाम खबरों से लगातार अपडेट रख रहे हैं। अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, Facebook पेज को लाइक करिए और विस्तार से खबरों को पढ़ने के लिए LiveCities डॉट इन पर जाएं। धन्यवाद।